खंडवा शेहर के इंदोर और इस्तित आईटी ओफिस के पास एक दिल देलाने वाली घटना सामने आई है। एक पती ने पहले अपनी पत्नी की हत्या कर दी और उसके बाद उसके श्रव को फासी पर लड़का दिया। इस घटना के बाद शेतर में संसनी फैल गई। सूचना मिलने के बाद पदम नगर पुलिस मौके पर पहुँची और पंचनामा बनाया। बनतक के परीजनों ने बताया कि दोनों पती पत्नी दिवाले के बाद ही यहां आये थे। और कुछ समय तक एक-एक दिन वे रिष्टेदारों के यहां रुके और फिर यहां रहने लगे। परीजनों के अनुसार दोनों किसी कंपनी में काम करते थे और नाइट शिफ्ट में काम करने की बात कहते थे। गटना कैसे हुई इस बारे में उन्हें कुछ पता नहीं। पुलिस मामले की जाच कर रही है। खनवा से प्रितम लखवाल की रिपोर्ट। कि अनुसार करने वाले थे थे खाले काम थे हुई। तो जाना नहीं कमरे पे देना मेरे साथ में काम करना दूसके जाना नहीं तो नाइट में जाता नहीं तो नाइट में लेकर जाता है तो नाइट में लेकर जाता है तो नाइट में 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 जाता है तो नाइट कि इस ने मारा होगा दूसरे और कुन मार सकता है अभी इसे नाम दोनों मिया भी भी तो है साथ में भी पंद्र रोग ने अबी पंद्र रोग दिवाली की बात में आई है तो रात भरी है वह हमारे गया तो रात बर रहें वह मुशिक घर रहें उनकी नानी जी के गड़ में रात बर रहें सब करने जाता था कुछ पता नहीं था हुआ यहां पर काम करने जाता था कुछ पता नहीं था काम करके खड़ा कर रहा हुआ था मिन बहुत चलो अच्छा पास में है अभी जाए जाना कि मतलब दोने जो नंदर केट लगा के रहेंगे वहाँ बहुत बहुत दोनों अंदर कमरें में रहेंगे कि देखा था किसे का मारा कुछ नए तर में कुता भी लड़की का मुझ तक भी ने देखी में को तो बताए जननी हमारे जाने पहले हैं आप देख रहे हमारा चैनल हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें